हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ बहुत बढ़िया होंगे। तो आज फिर से एक और नई वीडियो लेके आ गया हूँ आप सबके लिए। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप किस तरीके से अपनी फोटो को एडिट कर सकते हो with the help of AI. दोस्तों, आपने बहुत सारी फोटो एडिट कर रखी होगी अपने स्मार्टफोन में या फिर अपने लैपटॉप में। आपने कई सारे ऐसे एप्लीकेशन यूज कर रखे होंगे जिसमें आपको जो है photo editing के फीचर्स देखने को मिलते हैं और उसमें आपने बैकग्राउंड वगैरह भी रिमूव किया ही होगा। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप एआई की मदद से किस तरीके से फोटो को एडिट कर सकते हो और यहाँ पे आपको कोई भी एप्लीकेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप सीधा वेबसाइट से जो है एडिट कर सकते हो। दोस्तों, अगर आपके पास लैपटॉप है, अगर आपके पास स्मार्टफोन है, आप किसी में भी जो है वेबसाइट पे जाके आप जो है उस फोटो को एडिट कर सकते हो। चाहे वो आपने फोटो कहीं भी ली हो, आप उसका बैकग्राउंड जो है इजीली रिमूव कर सकते हो। दोस्तों, मैंने इस वेबसाइट पे कई सारी मेरी फोटो एडिट करी है और मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है और एकदम रियल वाइब देता है आपको फोटो को और इतना अच्छा बना के देगा कि आपको भी नहीं लगेगा कि ये फोटो जो है एडिटेड है। दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो में सारी जानकारी देने वाला हूँ, तो इस वीडियो को जो है पूरा देखते रहना। तो बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा नाम जान लीजिए। मेरा नाम है निमिष पानेरी, आप देख रहे हैं मेरा चैनल approx tech. चलिए चलते हैं अपने वीडियो की तरफ।
तो दोस्तों यहाँ पे आपको मेरे लैपटॉप की स्क्रीन देखने को मिल रही होगी और मैं आपको लैपटॉप में बताने वाला हूँ किस तरीके से आप अपने फोटो को एडिट कर सकते हो, क्योंकि मोबाइल में मैं आपको बताता तो मोबाइल में जो है स्क्रीन छोटी होती है तो आपको नहीं दिखेगा। आप चाहो तो मोबाइल में भी एडिट कर सकते हो, लैपटॉप में भी एडिट कर सकते हो। तो ये जो एडिटिंग है ये आपको एप्लीकेशन में नहीं करनी है, ये वेबसाइट में करनी है। तो आपके पास कोई भी ब्राउजर है, चाहे वो क्रोम हो या फिर आपके पास कोई भी माइक्रोसॉफ्ट का हो, उसके अंदर आप जो है इजीली एडिट कर पाओगे वेबसाइट को ओपन करके। कौन सी वेबसाइट है और क्या हम एडिट करने वाले हैं वो इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा। हमारे पास एक फोटो है, हमने सेलेक्ट कर रखी है और हम जो है इसका बैकग्राउंड जो है वो रिमूव करने वाले हैं और बैकग्राउंड को जो है रिप्लेस करने वाले हैं कोई और बैकग्राउंड के साथ में। जैसा कि आप सबको पता ही है, एआई जो है बहुत ज्यादा एक्सपर्ट हो चुका है अपने फोटो वगैरह को एडिट करने के लिए और बहुत ही अच्छे जो है फोटो निकाल के देता है एआई। तो आज हम उसका टेस्ट करने वाले हैं क्योंकि मैंने ऑलरेडी मेरे फोटोज को एडिट कर रखा है एआई पे। तो देख लेते हैं फटाफट से इस तरीके से आपको एडिट करनी है। सबसे पहले हम अपने क्रोम ब्राउजर में चले जाएंगे। आप अपने मोबाइल में भी जो है क्रोम ब्राउजर को ओपन कर सकते हो। तो यहाँ पे हमने अपना क्रोम ब्राउजर ओपन कर लिया है। देन आपको अपनी वेबसाइट को सर्च करना है। अब मैं बता देता हूँ कौन सी वेबसाइट है। इसका नाम है एडोबी फायरफ्लाई। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो एडोबी फायरफ्लाई यहाँ पे मैंने लिख लिया है और यहाँ पे हम इसको एंटर करेंगे। ये आपको देख सकते हो एडोबी फायरफ्लाई जो है ऑफिशियल वेबसाइट है, पे हम क्लिक करेंगे। अब दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। आपके स्मार्टफोन में भी इसी तरीके का इंटरफेस आने वाला है। यहाँ पे हम इसको क्रॉस कर लेंगे। अब यहाँ पे अगर मैं आपको नीचे स्क्रॉल करूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे generative fill, text to image, text effect और कई सारी चीजें आपको दे रखी है। सिंपल से आपको करना क्या है, ऊपर आपको फीचर का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा जो कि आपको इसमें देगा। यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा टेक्स्ट टू इमेज और जनरेटिव फील। तो हमको जाना है जनरेटिव फील में। तो यहाँ पे जैसे ही आप जनरेटिव फील पे क्लिक करते हो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा।
यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा अपलोड इमेज का ऑप्शन। सिंपल से आपको इस पे क्लिक करना है और आप और आपको जो भी फोटो को एडिट करना है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो हम फटाफट से अपनी जो फोटो है वो सेलेक्ट कर लेते हैं। मैंने डेस्कटॉप पे एक फोटो रख रखी है जिसको हम एडिट करने वाले हैं, वो हम ले लेते हैं। अब आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा जब भी आप फोटो को अपलोड करते हो। यहाँ पे मैं आपको बता दूं, यहाँ पे आपको इंसर्ट का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, रिमूव का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, पेन मतलब कि अगर आपको मूवमेंट करानी है, आपके फोटो को इधर उधर करना है तो आप जो है पेन पे सेलेक्ट करोगे। मैं आपको बता भी देता हूँ कुछ इसी से, तो यहाँ पे इस तरीके से ये मूव होगा। इसके अलावा इंसर्ट पे हम चले जाते हैं। इंसर्ट पे जाने के बाद आपको नीचे देखने को मिल रहा है एड, सब्ट्रैक्ट, सेटिंग वगैरह, बैकग्राउंड और इन्वर्ट। यहाँ पे आपको नहीं करना है, सिंपल सा बैकग्राउंड पे क्लिक। यहाँ पे जैसे आप बैकग्राउंड पे क्लिक करते हो तो आपको थोड़ा बहुत टाइम लगेगा यहाँ पे बैकग्राउंड को रिमूव करने में। थोड़ा सा नेट का भी इशू हो सकता है, नेट अगर आपका फास्ट है तो जल्दी हो जाएगा, अदरवाइज थोड़ा सा टाइम लेगा। यहाँ पे हमारा जो है बैकग्राउंड रिमूव हो चुका है और आप देख सकते हो बहुत ही परफेक्ट इसने जो है बैकग्राउंड को रिमूव किया है। एजेस वगैरह भी जो है आप देख सकते हो साइड के बहुत ही क्लियरली इसने रिमूव कर दिया है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे इसने बैकग्राउंड को तो रिमूव कर दिया। नीचे आपको देखने को मिलेगा describe the image you want to generate. यहाँ पे आपको सर्च करना है जो भी आपको बैकग्राउंड लाइक पार्क रख सकते हो, ऑफिस रख सकते हो, कैफे रख सकते हो, कुछ भी रख सकते हो, आपको जिस तरीके का भी रखना है। लाइक मैं रखता हूँ यहाँ पे मुझे चाहिए हाईवे लुक, तो हाईवे यहाँ पे सर्च आपको। अब जैसे मैंने हाईवे लिखा है और मैं अगर जनरेट पे क्लिक करता हूँ तो हाईवे के जितने भी बैकग्राउंड है वो यहाँ पे आपको शो करेंगे। तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं हम। जनरेट पे आप जैसे क्लिक करते हो तो थोड़ा सा टाइम लगता है। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ बैकग्राउंड हमारे सामने आ चुके हैं। यहाँ पे आपको तीन बैकग्राउंड देखने को मिलते होंगे। तो हम देख लेते हैं, पहला जो बैकग्राउंड है वो इस तरीके का आया है। नेक्स्ट हम बैकग्राउंड पे क्लिक करते हैं, कुछ इस तरीके का बैकग्राउंड आया है। और तीसरा हम बैकग्राउंड पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरीके का बैकग्राउंड आया है। अब आपको लग रहा होगा थोड़ा सा एडिटेड ही है, यहाँ पे हमको जो है बैकग्राउंड इतना अच्छे से देखने को नहीं मिला है। तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे मोर पे क्लिक करोगे तो आपको अदर जो है बैकग्राउंड और देखने को मिलेंगे। इसके अलावा अगर आपको फिर भी पसंद नहीं आ रहा है तो आप कुछ और सर्च कर सकते हो। यहाँ पे मैंने बहुत सारे बैकग्राउंड चेक किए हैं और मुझे कई सारे बैकग्राउंड पसंद आए हैं जो कि रियलिस्टिक भी लगते हैं। यहाँ पे मैंने आपको दिखाने के लिए जो है चेंज कर रहा हूँ, हो सकता है आपको एक फेक लुक आ रहा होगा, बट यहाँ पे आपको काफी हद तक जो है ये रियलिस्टिक देने वाला है और आप उसको फिर बाद में और एडिट कर सकते हो। अब यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे हमने एक फोटो जो रख रखा है और यहाँ पे जो बैकग्राउंड है वो भी थोड़ा बहुत मैच खा रहा है, जैसे रोड पे हम खड़े और कुछ इस तरीके का हमने फोटो लिया है जहाँ पे जो शटर स्पीड है वो हमने चेंज वगैरह कर रखी है, जिस लाइटिंग वगैरह भी जो है लाइन से आती है, मतलब इस तरीके का हमने फोटो इसको एडिट किया है। यहाँ पे थोड़ा बहुत हो सकता है रियल लगे, आप जितना ज्यादा चेंज हो वो कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो आपको कुछ का बैकग्राउंड देख, तो आप यहाँ पे जैसा आपको बैकग्राउंड आप रख, आप सर्च ग्राउंड आएंगे तो यहाँ से आप जो है लेना। अब जब आपके पूरा काम हो जाए, आप यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन ऊपर आ रहा है, यहाँ पे अगर हम क्लिक करते हैं दोस्तों अगर आपका पूरा एडिट हो जाए, मतलब कि आपको बैकग्राउंड पसंद आ रहा है और आपने बैकग्राउंड को सेलेक्ट कर लिया है, देन आपको क्या करना है, यहाँ पे कीप का ऑप्शन आ रहा होगा, यहाँ पे कीप पे क्लिक करना है। कीप पे क्लिक करोगे इसके बाद आपको डाउनलोड पे क्लिक करना है, ऊपर आपको डाउनलोड का ऑप्शन दिख रहा है। तो यहाँ पे आपके सामने फिर कुछ तरीके का इंटरफेस आ जाएगा और कंटिन्यू, जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे आपकी जो इमेज है वो आपके जो है मोबाइल में है तो मोबाइल में आ जाएगी, अदरवाइज जो आपके लैपटॉप में डाउनलोड का सेक्शन वहाँ पे आपको शो कर जाएगी। तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं हम। यहाँ पे हमारी जो है फोटो जो है डाउनलोड हो चुकी है, मैं आपको बता भी देता हूँ। यहाँ पे हमारे जो है डाउनलोड में ये, तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे डाउनलोड में ये फोटो आ चुकी है। हम इसको ओपन करके भी दिखा देते हैं। कुछ इस तरीके की फोटो है, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आपको लग रहा होगा थोड़ा सा एडिटेड है, बट आप इसको फिर कॉन्ट्रास्ट वगैरह है वो सारी चेंज करके आप रियलिस्टिक दे सकते हो और भी अच्छा। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं, यहाँ पे आपको नीचे थोड़ा सा जो है वाटरमार्क देखने को मिलेगा, जो कि आप इजीली रिमूव कर सकते हो। आपके फ़ोन में भी ऑप्शन आते हैं रिमूव करने के, अदरवाइज आप किसी एप्लीकेशन से भी रिमूव कर सकते हो। बहुत ही छोटा वाटरमार्क है, इसलिए आपको कोई भी दिक्कत देने वाला नहीं। बाकी आप देख सकते हो हमारी जो फोटो है वो बहुत ही अच्छे से एडिट करके दी है एआई ने। तो यहाँ से आप जो है इजीली एडिट कर।
तो दोस्तों उम्मीद है आप सबको समझ में आ गया होगा किस तरीके से आप जो है एआई की मदद से जो है फोटो को एडिट कर सकते हो। और ये जो मैंने आपको वेबसाइट बताई ये बहुत ही ज़्यादा यूजफुल वेबसाइट है। अगर आप कहीं भी फोटो लेते हो और आपको लगता है कि आपका जो बैकग्राउंड है उसमें बहुत सारी पब्लिक आ रही है, बहुत बहुत ही बेकार जो है बैकग्राउंड है, तो आप उसको इजीली रिमूव कर सकते हो और एकदम अच्छी फोटो बना सकते हो। तो आज की वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो पसंद है ये वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फिर मिलेंगे आपको हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।